Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ Mawa Dryy Fruitt Barfi Janmashtami special. सबसे पहले पैन में थ्री स्पून घी डालेंगे, उसमें हाफ कप काजू, हाफ कप बादाम और हाफ कप मखाना लेंगे और मीडियम फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ये बर्फ़ी बहुत ही टेस्टी रहती है और जो फास्ट रखते हैं उनके लिए स्पेशल मैंने बनाया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी रहती है। देखिए मैंने उसको मिक्सर में क्रश कर लिया है। बहुत फाइन नहीं करेंगे, दरदरा सा रहने देंगे। फिर थ्री स्पून खसखस और जो सूखा नारियल होता है उसको मैंने ग्रेट करके लिया है हाफ कप। लो फ्लेम पे इसको रोस्ट कर लेंगे, इसमें घी नहीं डालेंगे, ऐसे ही रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने से जो हम ड्राई फ्रूट्स डालते हैं उसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है और जल्दी ख़राब नहीं होता है। जो भी हम बर्फ़ी बनाते हैं या स्वीट्स बनाते हैं वो ख़राब नहीं होता है। जो क्रश किया था ड्राई फ्रूट्स इसी में मिक्स करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साइड में रख देंगे। दूसरे पैन में खाली कर लेंगे और साइड में रख देंगे। आप इसको किसी भी फेस्टिवल में या ऐसे ही आप बना के इसको रखिए, सबको बहुत पसंद आएगा। मैंने वन कप मावा लिया है 250 ग्राम और उसमें 400 ग्राम मैंने शुगर डाला है। टू कप मेज़रमेंट से अगर लेंगे तो। और लो फ्लेम पे इसको अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे ताकि जो मावा है और शक्कर सब अच्छे से मिक्स हो जाए, शक्कर घुल जाए और मावा भी अच्छे से पक जाए, ताकि हमको बर्फ़ी जमाना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। फ्लेम को लो ही रखेंगे, नहीं तो मावा हमारा पैन में लग सकता है। कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। अच्छे से चलाते हुए इसको हम पकाएंगे। बहुत ही जल्दी ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, शुगर मेल्ट होगा तो। देखिए मैंने पाँच मिनट इसको पकाया है, लो फ्लेम पे चलाते हुए थोड़ा ड्राई हुआ है ये। लगभग आठ से दस मिनट हमको पकाना चाहिए ये, तभी अच्छे से हमारा मावा पकेगा और शक्कर मेल्ट हो जाएगा। तो जो हम बर्फ़ी जमाएंगे तो बहुत अच्छी से जमेगी।
अच्छे से पकाते रहेंगे। जब मावा साइड साइड में छोड़ने लगे, ये मैंने पैन लिया है जिसमें बर्फ़ी जमाना है, ट्रे है बर्फ़ी वाला, उसमें मैंने घी ग्रीस कर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर है तो बटर पेपर लगा के उसके ऊपर घी लगाइए, बहुत अच्छे से इजीली बर्फ़ी निकल जाएगी। इसको साइड में रखेंगे। अब मावा को देखेंगे, देखिए ये अभी पक रहा है। लगभग आठ से दस मिनट इसको पकाना है और चलाते हुए पकाना है ताकि ये लगे नहीं। मावा का कलर हल्का सा चेंज होगा। वन स्पून मैंने इलायची पाउडर डाला है। इस इलायची को मैंने शुगर के साथ पीसा है तो वन स्पून डाला है। अगर इलायची पाउडर डाल रहे हैं तो हाफ स्पून इलायची पाउडर डालिए। अच्छे से मिक्स करिए और फिर जो ड्राई फ्रूट हमने क्रश करके रखा है वो डाल देंगे और फिर से अच्छे से चलाते हुए इसको चार से पाँच मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे ताकि जो भी ड्राई फ्रूट्स है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए। पाँच मिनट इसको पकाना है हमको चलाते हुए। इलायची का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है और ड्राई फ्रूट जो हमने रोस्ट करके डाला है उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आप बना के देखिए इस तरह से mawabarfi बहुत ही टेस्टी बनेगा। देखिए साइड साइड से छोड़ने लगा है। तो अब हमारा मावा रेडी हो रहा है बर्फ़ी के लिए। पाँच मिनट हो गया है पकाते हुए, चलाते हुए। देखिए कितना अच्छा सा हो गया है, ड्राई भी हो गया है थोड़ा। आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई। ड्राई फ्रूट में जो भी आपको और पसंद है तो आप और कुछ भी डाल सकती हैं इसमें। अब देखिए ड्राई हो गया है तो हम जो ग्रीस किए हुए ट्रे में इसको ट्रांसफ़र कर देंगे अच्छे से सबको और अच्छे से दबाते हुए फ्लैट कर देंगे। सारे ट्रे में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, चिकना कर देंगे। बहुत इजीली हो जाता है ये।
इसका जो टेक्सचर होता है, दरबरा सा ड्राई फ्रूट्स का टेस्ट जो आता है, बहुत ही अच्छा लगता है, क्रंची सा। देखिए ये सारा चिकना हो गया है। अब हम थोड़ा गरम में ही इसको थोड़ा कट लगा लेंगे ताकि बाद में हमको प्रॉब्लम ना हो। ऊपर से पिस्ता डाल दिया है, देखने में अच्छा लगेगा। और इसको फिर से हम स्पून से दबा देंगे ताकि सारे पिस्ता मावा में सेट हो जाए। देखने में बहुत अच्छा लगता है और टेस्ट भी अच्छा रहता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकती हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है ये। देखिए कितना अच्छे से स्प्रेड हुआ है, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसको कट कर लेंगे। गीले में ही कट करने से अच्छे से कट हो जाता है और बाद में हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। जब ये सेट हो जाएगा तो बहुत ईज़िली निकल जाएगा क्योंकि हमने पहले ही इसको कट लगा दिया है। अपने इच्छा के अनुसार आप कोई भी शेप काट सकते हैं। देखिए दो घंटे मैंने ठंडा होने दिया, फिर ये।